बॉलोवुड में दो कलाकारों का रिष्टा कब कौन सा मोर ले ले ये कोई नहीं बता सकता यहां हालात इतनी तेजी से बदलते हैं कि दोस्ट दुश्मन बन जाते हैं और दुश्मन का दोस्ट बन जाए पता नहीं चलता ऐसा यह किसा सनी दियौल और अक्षि कुमार के जा रहे थे तब सनी ने जिंपल के साथ उन्हीं की शादी के कार्ड बाटे थे इस दिल्चस्प किस्से की शुरुवात हुई थी 1997 में रिलीज हुई फिल्म जिद्दी की शूटिंग के दोरान रवीना टंडन इस फिल्म में सनी देओल के साथ काम कर रही थी लेकिन शूट तक तीन साल तक डेटिंग करने के बाद अक्षे कुमार ने शिल्पाश शेटी की खातर रवीना टंडन को धोका दे दिया था अक्षे के साथ हुआ ब्रेक अप रवीना के लिए किसी सदमे से कम नहीं था कहा जाता है कि फिल्म जिद्दी की शूटिंग के दोरान सनी देओ ने रवीना को रोते हुए देखा तो उन्होंने उनसे रोने की वज़ा जाननी चाही जिसके बाद रवीना ने रोते-रोते सनी देओल को अपने ब्रेक अप और अक्षे के दिए धोके के बारे में सब कुछ बता दिया रवीना का ये दर्द सुनकर सनी दियौल अपने गुस्से पर काबू नहीं रख पाए मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सनी गुस्से में अक्षी कुमार के पास गए और उनकी जम कर धुनाई कर डारी थी हलाकी बाग में दोनों के बीच की इस कोल्ड वॉर का भेर ड्रमाटिक एंड भी हुआ था शल्पा शेटी के साथ बेक अप के बाद अक्षे ट्विंकल खना को डेट करने लगे थे ट्विंकल खना से शादी करने का फैसला कर अक्षे कुमार डिंपल का पाडिया के धमाद बनने वाले थे वही सनी दियॉल और डिंपल का पाडिया की नस्दीक्या भी किसी से छुपी नहीं रिपोर्ट्स के मताबिक जब जिंपल ने चुंकल और अक्षी की शादी की कार्ट बाटे थे तब उनके साथ सनी दयॉल भी मौजूद थे यानी सनी दयॉल ने जिंपल के साथ मिलकर अक्षी की शादी का नियुता मेहमानों को दिया था इसे बॉलिवुड में ये किसा भी मशूर है कि फिल्म जिद्धी की शूटिंग के दरान ही सन्नी डियॉल और रवीना टंडंग के बीच भी नस्ती के बढ़ गई थी गॉसिप के गलियारों में दोनों के अफैर के किसे भी मशूर हो गए थे कहते हैं कि जब रवीना और सन्नी के अफैर की ये खबरें डिम्पल का बाटिया तक पहुती थी तब डिम्पल ने गुस्से में रवीना टंडंग के गाल पचाटा जड़ दिया था ब्यूर रपोर्ट E24 बी टाउन की कोई पार्टी हो या सलिबिटीस की डेटिंग फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कॉंट्रोवर्सीज हर वीडियो मिलेगा E24 पर तो फिर धमाकेदार इंटेटेंडमेंट के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहेए E24